वेलकम, स्वागत थे आप सबका आपके अपने चैनल ड्रिम होम पर तो आज के वीडियो में आपके साथ में एक बहुती सुन्दर वास्तु प्लान शेयर कर रहा हूँ जो आपने छोटे से प्लोट एरिया के लिए बना सकते हैं प्लोट साइज है तो आज का हमारे जो प्लोट साइज है वो अगर आप देखे तो 20-30 फीट पर बना गया है और काफी छोटा फ्लोर प्लान है तो इसमें हमने एड़्जेस करने की पूरी कोशिश की है कि आपको एक अच्छा सा जो प्लान है वो आपको मिल सके तो plan की detail देखनें से पहले आपसे request है कि अगर आपको ये plan download करना है तो आप description में हमारी website का link दिया गया है वहाँ से आप download कर सकते हैं इसके अलावा आपको अगर कोई अपना plan बनवाना है तो आप ज़रूर हमें comment करें मैं आपको जल्दी जो आपका plan होगा वह आपको provide कर दूँगा इसके अलावा आप channel पर पहली बार visit करें तो channel को ज़रूर subscribe करें अगर आपको plan पसंद आता है तो आप video को ज़रूर like करें तो चलिए plan की थोड़ी हम detail देख लेते हैं तो आज का हमारा जो plan है वह आप अपनी screen पर देख सकते हैं मैं इसे एक बार थोड़ा zoom out कर लेता हूं तो ये PDF आपको मिल जाएगा description में दी गए website पर तो आप ये देखें तो 20 into 30 में आपका ये plan बनाए गया है तो 600 square feet के काफी छोटे plot size में आपका ये plan बनाए गया है तो अगर आपका भी plot area छोटा है और हमें जरूर सपोर्ट करना है ताकि हम और भी ऐसे plan आपकी साथ में शेयर कर सकें तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो आज का जो हमार plan है वो south facing plan है जो आप देख सकते हैं तो ये आपका main gate हो जाएगा और इस gate से आपके गर में एंटरी हो जाएगी तो यहाँ पर आप देखें तो यह आपको first में आपको living room देखने को मिल जाएगा जो 10 feet 4 inch इंटो 11 feet 4 inch का बनाए गया है इसके अलावा आपको kitchen मिल जाएगा इसके पास तो 8 feet 8 feet का kitchen आपको देखने को मिल जाएगा तो वो काफी बड़ा kitchen है और इसमें आपको space की कोई कमी नहीं होगी यहाँ पर आप देखें तो यह staircase है kitchen के पास वाली दिवार से लगके हुए जो first floor के और जा रही है तो यह staircase यहाँ से शुरू हो रही है और यह first floor के और जा रही है तो यहाँ पर जो area यह आप देखें तो staircase का थोड़ा एरिया है उसकी height बढ़ जाएगी जिससे कि आपको यहाँ पर space मिल जाएगा और staircase के नीचे से आपको एक door देखने को मिलेगा जिससे आप चाहें तो open भी रख सकते हैं क्यूंकि आप study room के लिए एक और पुजा room के लिए तो इसे आप open भी रख सकते हैं ऐसा आप गेट लगवाने की ज़रूरा नहीं है तो यहां पर आप देखें तो आपको फुजा room मिल जाएगा 8 feet इंटो 5 feet का और यहां पर आप देखें तो आपको एक study room भी मिल जाएगा तो 8 feet इंटो 5 feet 4 इंची का आपको study room भी देखने को मिल जाएगा इसके लाभ आपको एक common आपके पूरे घर के लिए जो महमान आते वह भी यूज़ कर पाएंगे और फेमिली मेंबर भी यूज़ कर पाएंगे इसके लाब आप देखे तो आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिल रहा है जो दस फीट आट इंटी इंटी दस फीट चेंजी का है तो काफी बड़ी साइज इसका है तो यह बेडरूम आपको देखने को मिल जाएगा तो काफी शेंदार प्लान है जो 600 स्कुरर फीट में इसे सेट किया गया है और आपका अगर बजट कम है तो कम बजट में आप इस प्लान को कंपलेट करवा सकते हैं क्योंकि यह काफी बजट में आपका प्लान है और लगबग आप देखें तो ये आठ से नो लाक रूपे में आपको इस टाइब का जो प्लान है कम्प्लिट हो जाएगा नो या ज्यादस ज्यादस अगर आप कुछ और भी एक्टरा गरवाते हैं जैसे और भी फनीचर में या कुछ करवाते हैं तो दस लाक के अंदर आपक कोई प्लान बनवाना आए तो आप जरू कमेंट करें क्योंकि कम साइज में काफी कॉस्टमाइजेबल आपको जो भी रिक्वार्मेंट है वो आप लिख कर कमेंट करें ताकि मैं आपको वह प्लान प्रोवाइट कर सकूँ जल्दी जल और इसके अलावा आप अपना जो अशरा करूँगा आपको यह प्लान पवसंद आए होंगे आप चैनल पर और वैजिट करें और भी आपको और प्लान से लोग जाएंगे us श्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें तो मिलते है नेक्स वीडियो में नए प्लान और नहीं जनकार इक साथ ताकि और कुछ अच्छे प्लान आपके साथ में शेयर करूंगा तो आशा करूंगा आपको ये प्लान पसंद आया होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद